Hello everyone, welcome to shivi's classes. आज के वीडियो में मैं आपके लिए लेके आई हूँ class 2 के बच्चों के लिए इंग्लिश का latest syllabus. ये syllabus CBSE, ICSE दोनों ही बोर्ड से एफिलिएटेड है और मैंने कई सारी बुक्स को मर्ज करके मैंने ये सिलेबस प्रिपेयर किया है। इसमें मैंने वो सारे टॉपिक्स ऐड किए हैं जो class 2 में बच्चों को पढ़ाए जाते हैं। तो टॉपिक्स के साथ साथ मैं आपको बुक्स भी दिखाऊंगी कि किस किस टाइप की एक्सरसाइज उन टॉपिक्स से रिलेटेड आप बच्चों को प्रिपेयर करा सकते हैं, उन्हें पढ़ा सकते हैं। बट सिलेबस स्टार्ट करने से पहले अगर आपने अभी तक हमारे नए चैनल लर्न जी के ईजी को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप उसे सब्सक्राइब कर लें। उस पर हम बच्चों से रिलेटेड जी के क्वेश्चंस डालते हैं, वो चैनल भी आपके लिए बहुत ही हेल्पफुल है। चैनल की लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट बॉक्स में भी दिया हुआ है, वहाँ से जाके आप हमारा वो चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए फटाफट से स्टार्ट करते हैं आज का सिलेबस। फर्स्ट है द अल्फ़ाबेट। द अल्फ़ाबेट टॉपिक में आपको बच्चों को वो सारी चीज़ें रिवाइज़ करानी है जो वो पहले के क्लासेस में पढ़ चुके होते हैं। लाइक उन्हें लेटर्स आपको फिर से रिवाइज़ कराना है, उसमें आपको ये बताना है कि बच्चों को कितने कॉन्सोनेंट्स होते हैं, कितने वॉवल्स होते हैं। फिर उसके बाद इस तरह की आपको <clears throat> एक्सरसाइज बच्चों को सॉल्व करानी है, लाइक अल्फ़ाबेटिकल ऑर्डर आपको बताना है बच्चों को। इस तरह के question like circle the vowels in these words, in words में वॉवल्स कहाँ हैं, कॉन्सोनेंट्स क्या हैं, ये सब आप बच्चों से पूछ सकते हैं। यहाँ पे देखिए फिलिंग द मिसिंग वॉवल्स, यहाँ पे इस तरह से वॉवल्स को फिल करके इन वर्ड्स को कंप्लीट करना है। तो इस तरह से क्वेश्चंस आप बच्चों को दे सकते हैं इस टॉपिक के अंदर। नेक्स्ट टॉपिक है द सेंटेंस। द सेंटेंस के अंदर सबसे पहले आपको बच्चों को द सेंटेंस मीन सेंटेंस की डेफिनेशन पढ़ानी है, उसका मतलब समझाना है। उसके बाद आप इस टाइप के क्वेश्चंस बच्चों को दे सकते हैं कि ऐसे इस तरह से लिख के और आप बच्चों से पूछें कि कौन सा बॉक्स है जो सेंटेंस है। मतलब कि पहले जब आप सेंटेंस की मीनिंग उन्हें क्लियर कर देंगे तो उन्हें पता चल जाएगा कि एक्चुअली सेंटेंस कहते किसे हैं। तो वो लाइंस को पढ़ पढ़ के, स्टेटमेंट्स को पढ़ पढ़ के पहचानेंगे कि हाँ ये सेंटेंस है। देन टाइप्स ऑफ सेंटेंसेस हैं यहाँ पे। टाइप्स ऑफ सेंटेंसेस में मीन्स यहाँ पे देखिए स्टेटमेंट्स, स्टेटमेंट्स मतलब जो भी आंसर्स हम लोग करते हैं उन्हें हम स्टेटमेंट्स कहते हैं। और नेक्स्ट होता है क्वेश्चंस, ठीक है, जब हम कोई क्वेश्चन पूछते हैं तो वहाँ पे इस तरह से क्वेश्चन मार्क लगता है। तो ये सारी चीज़ें बच्चे सेंटेंस के अंदर पढ़ते हैं। मैंने यहाँ पे सिलेबस में द सेंटेंस के बाद क्वेश्चन एंड स्टेटमेंट्स अलग से टॉपिक लिखा हुआ है। तो हर बुक में अलग अलग तरह से दिया रहता है। ये मैंने जो अलग अलग दिया हुआ है, वो मैंने इस बुक से ये सिलेबस किया था। लाइक द सेंटेंस है, द सेंटेंस में बच्चे पहले लाइंस पढ़ पढ़ के ये पहचानेंगे कि एक्चुअली सेंटेंस किसे कहते हैं। उसके बाद इस तरह से एक्सरसाइजेस करेंगे। आ, कोई भी लाइंस लिखी हैं उनमें सूटेबल वर्ड्स लिख के उन्हें इन सेंटेंस को कंप्लीट करना है। देन सेकेंड टॉपिक है क्वेश्चंस एंड स्टेटमेंट्स। तो क्वेश्चन और स्टेटमेंट्स बच्चों को पढ़ाना है, लाइक कहाँ पे हम फुल स्टॉप लगा सकते हैं, कहाँ पे हम क्वेश्चन मार्क लगा सकते हैं। तो ये स्टेटमेंट्स पढ़ने के बाद ही बच्चे पहचान पाते हैं। नेक्स्ट जो फोर्थ टॉपिक है वो jumbled words and jumbled sentences है। जंबल्ड वर्ड्स मीन्स कि लेटर्स, ऐसे ही लेटर्स लिखे हैं। सपोज यहाँ पे लिखा है ए बी टी, मीन्स यहाँ लेटर्स लिखे हैं बट इन्हें हम पढ़ नहीं पाएंगे, ये पढ़ नहीं पाएंगे और ना ही इनकी कोई मीनिंग निकलेगी। बट इन्हीं लेटर्स को अगर हम प्रॉपरली अरेंज कर दें लाइक बी ए टी, तो हमने इसे प्रॉपर अरेंज किया है और अब हम इसे पढ़ सकते हैं लाइक बी ए टी बैट, और इसकी मीनिंग निकलती है। तो जब भी हम लेटर्स को प्रॉपरली अरेंज करके उसे एक मीनिंगफुल वर्ड बनाते हैं वो होता है जम्बल्ड वर्ड। इसी तरह से आता है जम्बल सेंटेंस। तो जैसे कि जम्बल वर्ड अभी मैंने आपको बना के दिखाया, इसी तरह से अलग अलग वर्ड्स लिखे होते हैं like pretty a girl is Salma, तो इसे प्रॉपरली अरेंज करके एक मीनिंगफुल सेंटेंस बनाते हैं, ये होता है जम्बल सेंटेंस। तो जम्बल वर्ड और जम्बल सेंटेंसेस में हम ये सारी चीज़ें बच्चों को सिखाते हैं। इस टाइप के क्वेश्चंस आप बच्चों को बना के दे सकते हैं। देन नेक्स्ट टॉपिक आता है नाउन, जिसे हम नेमिंग वर्ड्स भी कहते हैं। तो नेक्स्ट टॉपिक आप बच्चों को ये पढ़ाइए नेमिंग वर्ड्स। इस तरह से आप बच्चों को पहले उनकी डेफिनेशन लर्न कराइए, उसका मतलब समझाइए, फिर उसके बाद पर्सन, एनिमल्स, प्लेसेस, थिंग्स में कौन-कौन सी चीज़ें होती हैं आप ये बच्चों को पढ़ाएं। नेक्स्ट उसके बाद इस तरह की exercises like underline the naming words, तो इस टाइप के क्वेश्चंस आप बच्चों को दे सकते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है स्पेशल नेम्स। स्पेशल नेम्स में proper noun and common noun बच्चों को पढ़ाया जाता है। तो इजी वे में इसे स्पेशल नेम्स कहते हैं। तो यहाँ पे पहले उसकी आप बच्चों को कॉमन नाउन, प्रॉपर नाउन की डेफिनेशन पढ़ाएं, उन्हें समझाएं। उसके बाद इस टाइप के क्वेश्चंस आप दे सकते हैं, जैसे मिक्स करके आप कुछ नेम्स उन्हें दे दें, उसके बाद उन्हें बोलें कि कॉमन नाउन और proper noun means special names को अलग-अलग करके लिखें। तो इस टाइप के क्वेश्चंस आप बना के बच्चों को दे सकते हैं। अ, ये बुक अगर आपको अच्छी लग रही है तो आप ये बुक भी ले सकते हैं, काफ़ी अच्छी ये बुक है। मोस्टली टॉपिक मैंने इसी बुक से लिए हुए हैं। तो इस बुक का नाम मैं आपको बता दूं, essentials of English grammar and composition, और सुल्तान चंद मीन्स एस चांद की ये बुक है। तो ये बुक आपको अमेज़ॉन पे इजीली मिल जाएगी। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं इसका लिंक दे दूंगी, वहाँ से जाके आप उसे परचेज़ कर सकते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है वन एंड मैनी।
Then one and many का कॉन्सेप्ट आप बच्चों को क्लियर करें, इस तरह के पिक्चर्स के थ्रू आप उन्हें समझा सकते हैं। देन आप इस टाइप की एक्सरसाइजेज उन्हें करने के लिए दे सकते हैं। फिर वन एंड मैनी में भी काफ़ी रूल्स होते हैं, लाइक एफ और एफ ई का रूल होता है, वाई और आई ई एस का रूल होता है। कुछ वर्ड्स होते हैं जो जब मैनी में चेंज होते हैं तो बिल्कुल ही चेंज हो जाते हैं। तो इस टाइप की चीज़ें आप बच्चों को class 2 में पढ़ाएं। नेक्स्ट टॉपिक है एपोस्ट्रोफी। एपोस्ट्रोफी एस का यूज़ बच्चों को पढ़ाना होता है। सबसे पहले आप उसके बारे में बताइए कि एक्चुअली हम लोग एपोस्ट्रोफी एस लगाते क्यों हैं। We use apostrophe S to show belongings. तो इस टॉपिक के अंडर में इस टाइप के क्वेश्चंस बन सकते हैं। The dash wings are beautiful, the butterflies wings are beautiful. तो यहाँ बटरफ्लाई लिख के एपोस्ट्रोफी एस लगाएंगे। तो इस तरह की क्वेश्चंस आप बच्चों को सॉल्व करने के लिए दे सकते हैं। नेक्स्ट टॉपिक नाइन्थ नंबर है एडजेक्टिव। इसे हम डिस्क्राइबिंग वर्ड्स भी कहते हैं। तो डिस्क्राइबिंग वर्ड्स की आप पहले बच्चों को मीनिंग बताइए, देन आप उससे रिलेटेड उन्हें इस टाइप की एक्सरसाइजेस दे सकते हैं। पिक्चर्स के थ्रू आप उन्हें समझा सकते हैं। और यहाँ देखिए डिस्क्राइबिंग वर्ड्स और नेमिंग वर्ड्स को अलग-अलग करके लिखा हुआ है। तो इस टाइप के क्वेश्चंस आप बच्चों को दें उन्हें प्रैक्टिस के लिए। डिस्क्राइबिंग वर्ड्स एक्चुअली किसी भी नेमिंग वर्ड्स, किसी भी नाउन को जब हम उसके बारे में एक्सप्लेन करते हैं, उसे डिस्क्राइब करते हैं, वो वर्ड्स डिस्क्राइबिंग वर्ड्स होते हैं, like small, tall, big, beautiful. Next topic 10 number है प्रोनाउंस। प्रोनाउंस इसमें एक अलग से चैप्टर नहीं दिया हुआ है इस तरह से, क्योंकि प्रोनाउंस में बहुत सारे वर्ड्स आते हैं like my, our, your, his, her, its, their, इन सब का यूज़ बच्चों को बताना है। देन उसके बाद प्रोनाउंस सिर्फ इतना ही नहीं है, I, we, you, he, she, it, they, ये सारी भी चीज़ें प्रोनाउंस के अंदर आते हैं। तो ये सारी चीज़ें बच्चों को class 2 में पढ़ाना होता है। देन प्रोनाउन टॉपिक के अंदर ही ये सारे वर्ड्स भी आते हैं, me, us, you, him, her, it, them. Then after pronoun next topic is article. Articles में बच्चों को ए एंड द का यूज़ पढ़ाया जाता है। तो ए एंड द में आप इस टाइप के क्वेश्चंस बच्चों को दे सकते हैं कि कहाँ हमें ए लगाना है। जब वॉवेल्स होते हैं स्टार्टिंग में तो वहाँ पे हम एन लगाते हैं। किसी पर्टिकुलर नेम, किसी प्रॉपर नेम, प्रॉपर नाउन जो होते हैं उनके आगे हम हमेशा द यूज़ करते हैं। तो ये सारी चीज़ें class 2 में बच्चे पढ़ते हैं। नेक्स्ट ट्वेल्थ नंबर है वर्ब, जिसे हम डूइंग वर्ड्स भी कहते हैं। तो डूइंग वर्ड्स में भी सबसे पहले बच्चों को डेफिनेशंस पढ़ानी होती हैं कि जो काम हम लोग करते हैं like laughing, running, sleeping, eating, ये सारे डूइंग वर्ड्स होते हैं। फिर उसके बाद आप इस टाइप की एक्सरसाइजेस बच्चों को दें, ऐसे फिलिंग द ब्लैंक्स दें और हेल्प बॉक्स दें, उसमें बच्चा फिल करके उसकी प्रैक्टिस करेंगे।
Then next question इस तरह से है, अंडरलाइन द डूइंग वर्ड्स। इन सारे टॉपिक से रिलेटेड मैंने वर्कशीट्स भी प्रिपेयर की हुई हैं, बहुत सारी बुक्स को मर्ज करके मैंने वर्कशीट्स प्रिपेयर की हैं। तो अगर आप वर्कशीट्स लेना चाहते हैं तो मुझे कमेंट में ज़रूर लिखें, वो सारी वर्कशीट्स पीडीएफ फॉर्मेट में आपको प्रोवाइड करा सकती हूँ। बट हाँ, वो सारी वर्कशीट्स पेड हैं, तो अगर आप वो सारी वर्कशीट्स लेना चाहते हैं तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिखें। वर्ब के अंडर ही बच्चों को इज़ आर एम का यूज़ पढ़ाया जाता है कि इज़ आर एम हम लोग कहाँ यूज़ करते हैं। वॉज एंड वर का भी यूज़ डूइंग वर्ड्स के अंडर में ही आता है। वॉज एंड वर हम लोग कब यूज़ करते हैं। देन नेक्स्ट टॉपिक है use of has, have and had, इनका यूज़ नेक्स्ट टॉपिक यहाँ पे बच्चों को हैज़ हैव कहाँ पे यूज़ करना है, देन हैड कहाँ पे यूज़ करना है, ये सारी चीज़ें class 2 में बच्चों को पढ़ाई जाती हैं। नेक्स्ट है प्रीपोजिशन। प्रीपोजिशन में इन, ऑन, बिहाइंड, अंडर, ये सारे वर्ड्स की, के मतलब समझाए जाते हैं और इनका यूज़ बताया जाता है। जैसे कि आप यहाँ देख सकते हैं पिक्चर्स बनी हुई हैं, like the apples are in the basket, the basket is on the table, the dog is behind the gate, the boat is under the bridge. तो ये सारे वर्ड्स, इनकी सारी की मीनिंग बताई जाती है और इनका यूज़ बताया जाता है। नेक्स्ट है कंजंक्शन। कंजंक्शन मीन्स होते हैं ज्वाइनिंग वर्ड्स। इन सारे वर्ड्स को एंड, बट और को हम ज्वाइनिंग वर्ड्स कहते हैं। इन वर्ड्स की हेल्प से हम टू सेंटेंसेस को ऐड करते हैं। जैसे कि लिखा है I have one brother and one sister, I have one brother and no sister but no sister. ठीक है, तो इन सारे वर्ड से हम टू सेंटेंसेस को ऐड करते हैं, इसलिए इसे हम ज्वाइनिंग वर्ड्स कहते हैं। नेक्स्ट टॉपिक है who, what, where, which, when, इन सब का यूज़ बच्चों को पढ़ाया जाता है। Like what you, when do you get up in the morning, who is your class teacher, which umbrella is yours. तो इन सारी का पहले मीनिंग पढ़ाई जाती है, फिर इनका यूज़ सेंटेंसेस में कैसे करते हैं, ये चीज़ें बच्चों को पढ़ाई जाती हैं। नेक्स्ट टॉपिक है ऑपोजिट्स। ऑपोजिट्स एसेंशियल्स बुक में आपको नहीं मिलेगा, ये मैंने एक अदर बुक से लिया है ये टॉपिक। ऑपोजिट्स तो कॉमन uh, होते हैं, ये तो बच्चों को आने ही चाहिए। तो इस तरह के वर्ड्स आप अपोजिट्स में बच्चों को पढ़ा सकते हैं, like awake, asleep, before, after. आप चाहें तो इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, बहुत ज़्यादा नहीं, एटलीस्ट इतने वर्ड्स आपको बच्चों को तो लर्न कराने ही चाहिए अपोजिट्स में। नेक्स्ट टॉपिक है सिमिलर वर्ड्स। सिमिलर वर्ड्स में आप तो इस तरह के वर्ड्स जैसे कि जिनकी मीनिंग सेम होती है बट वर्ड्स अलग होते हैं, लाइक लिटिल मीन्स भी छोटा होता है, स्मॉल मीन्स भी छोटा होता है, हैप्पी मीन्स भी खुश और ग्लैड मीन्स भी खुश। तो सिमिलर वर्ड्स मतलब सेम मीनिंग वाले वर्ड्स को सिमिलर वर्ड्स कहते हैं। तो ये टॉपिक्स भी बच्चों को पढ़ाए जाते हैं class 2 में।
नेक्स्ट नाइनटीन्थ टॉपिक है गो गोज डू डज। कहाँ पे गो यूज़ करते हैं, कहाँ पे गोज मीन्स कहाँ पे हम एस लगाते हैं, कहाँ पे ई एस, कहाँ पे नहीं लगाते हैं, ये सारी चीज़ें बच्चों को बतानी है। लाइक she है तो जब भी हम आ, कोई सिंगुलर पर्सन की बात करते हैं तो हम लोग वहाँ पे एस यूज़ करते हैं। She speaks very good English. और जब भी हम प्लूरल यानी मोर देन वन पर्सन की बात करते हैं तो वहाँ पे हम एस और ई एस नहीं लगाते हैं। तो ये सारे भी चीज़ें बच्चों को class 2 में पढ़ाई जाती है। नेक्स्ट टॉपिक है it happened yesterday. It happened yesterday में बच्चों को पास्ट टेंस मतलब पास्ट टेंस में वर्ब में क्या चेंजेस आते हैं ये सारी चीज़ें पढ़ाई जाती हैं। Like I play, I played, I jump, I jumped. तो इस तरह से वर्ब में जो चेंजेस होती हैं इसका एक छोटा सा इंट्रोडक्शन दिया जाता है class 2 में। बहुत ज़्यादा डीप में नहीं पढ़ाना है। लाइक सी का सौ हो जाता है जब भी हम लोग last Sunday, last evening, last night इस तरह के वर्ड्स येस्टरडे सेंटेंसेस में देखने को मिलते हैं तो वहाँ पे हम लोग वर्ब को चेंज कर दें कर देते हैं, वर्ब का पास्ट फॉर्म यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है शॉर्ट फॉर्म। तो शॉर्ट फॉर्म में लाइक वी आर है तो वी आर, यू आर है तो योर, तो शॉर्ट फॉर्म किस तरह से करते हैं ये बच्चों को पढ़ाया जाता है class 2 में। नेक्स्ट टॉपिक है कॉम्प्रीहेंशन। कॉम्प्रीहेंशन में एक स्टोरी टाइप उन्हें दे दिया जाता है और उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस दिए जाते हैं, तो स्टोरी में से ही उन्हें वो क्वेश्चन के आंसर्स ढूंढ के इसे सॉल्व करना होता है। तो ये होता है कॉम्प्रीहेंशन। एंड लास्ट टॉपिक है कॉम्पोजिशन। कॉम्पोजिशन में जैसे कि कोई टॉपिक उन्हें दे दिया, उसके बारे में उन्हें पैराग्राफ लिखना है, या पिक्चर्स दे दी, पिक्चर से रिलेटेड उन्हें पैराग्राफ लिखना है, तो इसे कॉम्पोजिशन कहते हैं। तो इस टाइप की चीज़ें भी बच्चों को पढ़ाई जाती हैं और कॉम्पोजिशन में ही उन्हें इस तरह से लेटर राइटिंग, पूरा फुल नहीं, इस तरह से फिलिंग द ब्लैंक्स में उन्हें लेटर राइटिंग भी सिखाई जाती है। तो ये था class 2 के बच्चों के लिए इंग्लिश का लेटेस्ट सिलेबस। होप ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल हो। वीडियो अगर पसंद आया हो तो लाइक एंड शेयर ज़रूर करें। चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और हाँ, हमारे new channel learn G K easy को सब्सक्राइब करना ना भूलें। और class 2 की अगर आपको इंग्लिश की वर्कशीट्स चाहिए पीडीएफ फॉर्म में तो आप मुझे कमेंट में लिखें, मैं आपको वो वर्कशीट्स प्रोवाइड करा सकती हूँ। बट आपको ये सारे टॉपिक्स नहीं मिलेंगे, अभी मैंने कुछ ही टॉपिक्स पे वर्कशीट की हुई है। तो अगर आप चाहते हैं कि इन सारे टॉपिक्स पे मैं वर्कशीट्स करूं और इनसे रिलेटेड एक्सप्लेनेशन वीडियो करूं तो आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। Thank you so much for watching my video. Bye bye.